Chanakya समसामयिकी विशेष में आप सभी का स्वागत है। आज का विषय है न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात MSP। इस विषय के अंतर्गत हम देखेंगे कि यह चर्चा में क्यों है, न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है, इसकी जरूरत क्यों पड़ी और यह कब लागू हुई, MSP से किसानों को क्या लाभ होते हैं, MSP एवं नए कृषि कानून में क्या अंतर संबंध है और अंत में हम इस विषय से संबंधित प्रश्न पर विचार करेंगे। यह चर्चा में क्यों है? केंद्र सरकार कृषि किसानी के क्षेत्र में सुधार के लिए 3 विधेयक लाई है। ये तीनों कानून संसद के दोनों सदनों से पारित भी हो चुके हैं और कानून बन चुके हैं। इन कानूनों से पंजाब और हरियाणा समेत कुछ राज्यों में किसान नाराज हैं। उन्हें अपनी उपज पर मिलने वाले न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात MSP की चिंता है। प्रधानमंत्री और कृषि मंत्रालय के अनुसार MSP समाप्त नहीं होने वाला है। किसानों और विपक्षी पार्टियों को MSP खत्म होने का डर है। न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात MSP। MSP वह न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी गारंटीड मूल्य है जो किसानों को उनकी फसल पर मिलता है, भले ही बाजार में उस फसल की कीमतें कम हो। इसके पीछे तर्क यह है कि बाजार में फसलों की कीमतों में होने वाले उतार चढ़ाव का किसानों पर असर ना पड़े, उन्हें न्यूनतम कीमत मिलती रहे। सरकार हर फसल सीजन से पहले CACP यानी commission for agriculture cost and prices की सिफारिशों पर MSP तय करती है। यदि किसी फसल की बम्पर पैदावार हुई है तो उसकी बाजार में कीमतें कम होती हैं, तब किसानों को MSP से एक निश्चित कीमत प्राप्त होती है। इसकी जरूरत क्यों पड़ी और यह कब लागू हुई? 1950 और 1960 के दशक में किसान परेशान थे। यदि किसी फसल का बम्पर उत्पादन होता था तो उन्हें उसकी अच्छी कीमतें नहीं मिल पाती थी। इस वजह से किसान आंदोलन करने लगे थे। 1964 में LK Jha के नेतृत्व में फूड ग्रेन्स प्राइस कमेटी बनाई गई थी। झा कमेटी के सुझावों पर ही 1965 में भारतीय खाद्य निगम अर्थात FCI की स्थापना हुई और एग्रीकल्चरल प्राइसेस कमीशन अर्थात APC बना। APC का नाम 1985 में बदलकर CAPC किया गया। यह कृषि से जुड़ी वस्तुओं की कीमतों को तय करने की नीति बनाने में सरकार की मदद करती है।
ठीक इसी समय सरकार के द्वारा FCI की भी स्थापना की गई। FCI वह एजेंसी है जो MSP पर अनाज खरीदती है, उसे अपने गोदामों में स्टोर करती है। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम अर्थात PDS के जरिए जनता तक अनाज को रियायती दरों पर पहुंचाती है। PDS के तहत देश भर में करीब 5 लाख उचित मूल्य दुकानें हैं, जहां से लोगों को रियायती दरों पर अनाज बांटा जाता है। MSP एवं नए कृषि कानून के मध्य क्या अंतर संबंध है? नया कृषि कानून ओपन ट्रेड या खुले व्यापार का विकल्प किसानों के समक्ष प्रस्तुत करता है। नए कानून का MSP से कोई लेना देना नहीं है। MSP act का हिस्सा नहीं है। MSP प्रशासकीय निर्णय है। आज का प्रश्न है, न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात MSP से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कथन 1, MSP वह न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी गारंटेड मूल्य है जो किसानों को उनकी फसल पर मिलता है, भले ही बाजार में उस फसल की कीमतें कम हो। कथन 2, सरकार भारतीय खाद्य निगम अर्थात FCI की सिफारिश पर MSP तय करती है। उपरोक्त में असत्य कथन है। विकल्प ए केवल 1, विकल्प बी केवल 2, विकल्प सी 1 और 2 दोनों, विकल्प डी ना 1 ना ही 2। कमेंट सेक्शन में आप सभी के जवाब का इंतजार रहेगा। पिछले वीडियो में जो आपसे प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब है विकल्प डी। इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं पर विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.